एक, इतिहासकार और उसके तथ्य। इतिहास क्या है? कोई इस प्रश्न को निरर्थक या अनावश्यक न समझ ले, इसलिए मैं कैम्ब्रिज मॉडर्न हिस्ट्री के पहले और दूसरे संस्करणों से क्रमशः दो अंश उद्धृत करना चाहूँगा। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी प्रेस सिंडिकेट के सदस्यों के समक्ष अक्टूबर अठारह सौ छियानवे में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करते हुए एक्टन ने जिस पुस्तक के संपादन का भार स्वीकार किया था, उसके बारे में वह कहता है, 19वीं शताब्दी ने हमें ज्ञान की जो संपूर्णता दी है, उसको बहुसंख्यक पाठकों के लिए लाभदायक बनाने का हमको यह अद्वितीय अवसर मिला है। श्रम के न्यायपूर्ण बंटवारे से हम इसे संपन्न करने में सफल होंगे और हम हर पाठक के लिए अंतर्राष्ट्रीय शोध के परिपक्व परिणाम तथा सभी दस्तावेज सुलभ कर सकेंगे। हम अपनी पीढ़ी में अंतिम इतिहास नहीं लिख सकते, लेकिन हम परंपरागत इतिहास को रद्द कर सकते हैं और इन दोनों के बीच प्रगति के उस बिंदु को दिखा सकते हैं जहां हम पहुँचे हैं। सभी सूचनाएँ हमारी मुट्ठी में हैं और हर समस्या समाधान के लिए पक चुकी है। और प्रायः साठ साल बाद लिखी कैम्ब्रिज मॉडर्न हिस्ट्री द्वितीय संस्करण की भूमिका में एक्टन तथा उसके सहयोगियों के इस विश्वास पर कि एक दिन अंतिम इतिहास लिखा जाना संभव होगा, मंतव्य व्यक्त करते हुए प्रो शून्य सर जॉर्ज क्लार्क ने लिखा, बाद की पीढ़ी के इतिहासकार इस तरह की किसी संभावना की आशा नहीं रखते। उन्हें उम्मीद है कि उनकी कृतियों को पीछे छोड़ जाने वाली कृतियाँ बार बार लिखी जाएँगी। वे मानते हैं कि अतीत का ज्ञान उन्हें एक या अधिक मानव मस्तिष्कों के माध्यम से प्राप्त हुआ है, उनके द्वारा समायोजित है और इसलिए उनमें इस तरह के अवैयक्तिक तथा आधारभूत अणु नहीं हो सकते जो बदले न जा सके। यह खोज सीमातीत लगती है और कुछ धैर्यहीन विद्वान संशयवाद से ग्रस्त हो जाते हैं कि चूँकि सभी ऐतिहासिक अवधारणाएँ व्यक्तियों तथा दृष्टिकोणों के माध्यम से बनती हैं, इसलिए उनमें कोई गुणात्मक अंतर नहीं होता और वस्तुगत ऐतिहासिक सत्य जैसी कोई चीज नहीं होती। जहां इतिहास के पंडित एक दूसरे के चरम विरोध में वक्तव्य दे रहे हों, उस क्षेत्र बृहत्तर क्षेत्र में की खोजबीन होनी चाहिए। आशा करता हूं कि मैं पर्याप्त रूप से इस अधुनातन ज्ञान की पहचान रखता हूं कि 19वीं शताब्दी के नवें दशक में जो कुछ लिखा गया वह बकवास था। किंतु मैं स्वयं को इतना अधिक सक्षम नहीं पाता कि 1950 में जो कुछ लिखा गया वह निश्चय ही अर्थवान है, इस दृष्टिकोण को स्वीकार कर लूं। वस्तुतः आपको लग रहा होगा कि यह पड़ताल इतिहास की प्रकृति से कहीं ले जा सकती है। एक्टन तथा सर जॉर्ज क्लार्क के विचारों में जो विरोध है वह उन दो वक्तव्यों के बीच की अवधि में समाज संबंधी हमारे दृष्टिकोणों के बदलाव का प्रतिबिंब है। एक्टन के विचारों में उत्तर विक्टोरिया काल का निश्चयात्मक विश्वास तथा परिष्कृत आत्मविश्वास बोल रहा है।
सर जॉर्ज क्लार्क बीड पीढ़ी के संशयवाद और उद्विग्नता को व्यक्त कर रहे हैं। इतिहास क्या है? जब हम इस प्रश्न का उत्तर देने की कोशिश करते हैं तब जाने अनजाने समय में अपनी अवस्थिति को प्रतिध्वनित करते हैं और हमारा उत्तर उस बृहत्तर प्रश्न का एक भाग होता है कि जिस समाज में हम रहते हैं उसके बारे में हम क्या सोचते हैं। मुझे यह डर नहीं है कि गहराई में जाने पर यह विषय साधारण लगेगा, बल्कि मुझे डर इस बात का है कि इतने विशाल तथा महत्वपूर्ण प्रश्न को उठाने के मेरे दुस्साहस पर आपको आश्चर्य होगा। 19वीं शताब्दी तथ्यों की दृष्टि से महान थी। मी शून्य ग्रॉडग्रिड ने हार्ड टाइम्स में लिखा था, मुझे तथ्य चाहिए। जीवन में हमें सिर्फ तथ्यों की आवश्यकता है। 19वीं शताब्दी के इतिहासकार उनसे सहमत थे। 19वीं शताब्दी के चौथे दशक में जब रैक ने इतिहास को उपदेशात्मक बनाने के विरोध में कहा था कि इतिहासकार का दायित्व इतिहास को सिर्फ उस रूप में दिखाना है जैसा कि वह सचमुच था, तब यह उक्ति बहुत लोकप्रिय हुई थी, हालाँकि यह उतनी महत्वपूर्ण नहीं है। इसके बाद जर्मनी, ब्रिटेन तथा फ्रांस के इतिहासकारों की तीन पीढ़ियाँ इस करामाती कहावत को मंत्र की तरह दोहराते हुए इतिहास लेखन में जुट गई। अन्य मंत्रों की तरह इस मंत्र का जाप भी वे केवल इसलिए कर रहे थे कि उन्हें खुद सोचने के कठिन काम से मुक्ति मिल जाए। इतिहास एक विज्ञान है, इस दावे को साबित करने की उत्सुकता में प्रत्यक्षवादियों ने इस तथ्य संप्रदाय को अपना समर्थन दिया। उनका कहना था कि पहले तथ्यों की जाँच करो और फिर उनसे अपने नतीजे निकालो। ग्रेट ब्रिटेन में इतिहास का यह दृष्टिकोण लाक से बर्ट्रेंड रसेल तक की अनुभववादी मुख्य दार्शनिक विचारधारा से पूरी तरह मेल खाता था। ज्ञान का अनुभववादी सिद्धांत विषय और वस्तु को पूर्णतया विच्छिन्न मानता है। इंद्रियों के अनुभव की तरह तथ्य अध्ययन करने वाले पर बाहर से प्रभाव डालते हैं और उसकी चेतना से स्वतंत्र होते हैं। इन्हें ग्रहण करने की प्रतिक्रिया निष्क्रिय होती है। आंकड़ों को प्राप्त करके वह उनके आधार पर सक्रिय होता है। अनुभववादी संप्रदाय के इतिहासकारों द्वारा लिखी एक अच्छी मगर स्वदेशी पुस्तक ऑक्सफोर्ड शॉर्टर इंग्लिश डिक्शनरी में इन दोनों प्रतिक्रियाओं के अंतर को स्पष्ट किया गया है। उसमें तथ्य की परिभाषा यूँ दी गई है, अनुभव के वे आंकड़े जो निष्कर्ष से भिन्न होते हैं। इसे हम इतिहास का सामान्य दृष्टिकोण कह सकते हैं। इतिहास में हमें जांचे परखे तथ्यों का एक संग्रहीत रूप मिलता है। इतिहासकार को ये तथ्य दस्तावेजों, हस्तलेखों आदि से मिलते हैं। ये सब तथ्य मछुआरे की पटिया पर पड़ी मछलियों की तरह होते हैं। इतिहासकार उन्हें इकट्ठा करता है, घर ले जाता है, पकाता है और अपनी पसंद की शैली में परोस देता है। एक्टन ने तथ्यों को बिना नमक मिर्च के परोस दिया था क्योंकि उसकी रुचि सादी थी।
पहले कैम्ब्रिज मॉडर्न हिस्ट्री के सहयोगी लेखकों को हिदायतें देते हुए उसने लिखा था, हमारा वाटरलू ऐसा होगा जिससे फ्रांसीसी, अंग्रेज, जर्मन और डेनमार्कवासी सभी संतुष्ट हों। लेखकों की सूची देखे बिना कोई यह न बता सके कि ऑक्सफोर्ड के बिशप ने कलम कहाँ रोकी और उसके बाद केयर बैन ने कलम उठाई या गास्केट ने, लीबरमान या हैरिस ने। सर जॉर्ज क्लार्क ने भी इतिहास में तथ्यों की गुठली से चारों ओर के विवादास्पद व्याख्या के गूदे को अलग माना है, हालाँकि एक्टन के ऐतिहासिक दृष्टिकोण की उन्होंने आलोचना की है। यह उदाहरण देते हुए वे इस तथ्य को भी भूल गए कि गुठली से कहीं ज्यादा काम का बाहरी गूदा होता है। पहले सीधे तथ्य को अपनाए, फिर उसकी व्याख्या के दलदल में कूद पड़िए। यही है अनुभववादी तथा सामान्य ज्ञान संप्रदाय के इतिहासकारों का अंतिम ज्ञान। इससे मुझे उस महान उदारवादी पत्रकार सी शून्य पी शून्य स्कॉट की वह प्रसिद्ध उक्ति याद आ रही है, तथ्य पवित्र हैं, मंतव्यों पर कोई बंधन नहीं। मैं सोचता हूँ इस तरह काम नहीं चलेगा। अतीत ज्ञान की प्रकृति के संबंध में दार्शनिक बहस में मैं नहीं पड़गा। आइए मान लें कि रूबिकान नदी को सीजर ने पार किया। इस तथ्य को और इस कमरे के बीच में एक मेज है, इसे एक ही अथवा दो तुलनीय तथ्य मान लें। हम यह भी मान लें कि ये दोनों तथ्य एक ही तरीके से अथवा तुलनीय तरीके से हमारी चेतना में प्रवेश करते हैं। साथ ही एक ऐसे व्यक्ति की कल्पना करें जो इन दोनों को जानता है और इसका उनसे समान वस्तुगत चरित्र वाला संबंध है। मगर इतनी अस्पष्ट तथा असंगत कल्पना के बावजूद हमारा तर्क एक कठिनाई में फंस जाता है। कठिनाई यह है कि अतीत के सभी तथ्य ऐतिहासिक तथ्य नहीं होते और न ही इतिहासकार उन्हें तथ्य के रूप में स्वीकार करते हैं। ऐतिहासिक तथ्यों को अतीत के दूसरे तथ्यों से अलगाने का क्या आधार हो सकता है? ऐतिहासिक तथ्य क्या हैं? यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है जिस पर हमें थोड़ा और बारीकी से विचार करना चाहिए। सामान्य ज्ञान दृष्टिकोण के अनुसार कुछ मूलभूत तथ्य होते हैं जो सभी इतिहासकारों के लिए समान हैं, दूसरे शब्दों में इतिहास की रीढ़ हैं। उदाहरण स्वरूप यह तथ्य कि हेस्टिंग्स की लड़ाई एक हज़ार छियासठ में लड़ी गई। पहली बात तो यह कि इतिहासकार मूलतः इस तरह के तथ्यों से नहीं उलझता। निश्चय ही यह जानना महत्वपूर्ण है कि हेस्टिंग्स की लड़ाई एक हज़ार छियासठ में लड़ी गई, एक हज़ार पैंसठ या एक हज़ार सड़सठ में नहीं, और यह भी कि वह हेस्टिंग्स में ही लड़ी गई, ईस्टबोर्न या ब्रिटेन में नहीं। निश्चय ही इतिहासकार को चाहिए कि वह इस तरह की सही जानकारी रखे।
मगर जब इस तरह के मुद्दे उठाए जाते हैं तो मुझे हाउसमान की वह उक्ति याद आती है, यथातथ्य होना एक दायित्व है। कोई गुण नहीं। किसी इतिहासकार की यथातथ्यता की प्रशंसा वैसी ही है जैसे किसी वास्तुकार की इसलिए तारीफ़ की जाए कि उसने अपने भवन में पुरानी लकड़ियों का प्रयोग किया है अथवा कंक्रीट का सही घोल बनाया है। यह तो उसके काम के लिए एक आवश्यक शर्त है। उसका कोई वास्तविक कार्य नहीं। इसी तरह के मामलों में इतिहासकार को इतिहास के सहायक विज्ञानों पर निर्भर रहने का हक होता है। वे सहायक विज्ञान हैं, वास्तुकला, शिलालेख, मुद्राशास्त्र, कालक्रम विज्ञान आदि। ज़रूरी नहीं कि इतिहासकार के पास उस तरह की विशेषज्ञता हो जिसके आधार पर कोई संगमरमर के अथवा मिट्टी के बर्तन के एक टुकड़े को देखकर उसके मूल स्रोत और काल का पता लगा लेता है या किसी पुराने शिलालेख को पढ़ लेता है या किसी विशेष तिथि को पाने के लिए लंबे चौड़े ज्योतिष के गणित लगा लेता है। तथाकथित मूलभूत तथ्य हर इतिहासकार के लिए समान होते हैं और उसके लिए कच्चे माल की तरह होते हैं। वे इतिहास का कच्चा माल नहीं होते बल्कि इतिहासकार का कच्चा माल होते हैं। दूसरी बात यह है कि इन मूलभूत तथ्यों को स्थापित करने की आवश्यकता तथ्यों के भीतर निहित किसी गुण पर आधारित नहीं होती बल्कि इतिहासकार के पूर्व निर्धारित निर्णय में होती है। सी शून्य पी शून्य स्कॉट की सूक्ति के बावजूद आज हर पत्रकार जानता है कि जनता की राय को प्रभावित करने का सबसे प्रभावी तरीका यह है कि वह जो प्रभाव उत्पन्न करना चाहता है उसके अनुरूप तथ्यों का चुनाव करे और उन्हें उचित तरीके से पेश करे। कहा जाता था कि तथ्य खुद बोलते हैं, मगर यह बात सही नहीं है। तथ्य तभी बोलते हैं जब इतिहासकार उन्हें बुलाता है। यह वही तय करता है कि किन तथ्यों को किस क्रम और संदर्भ में वह मंच पर बुलाएगा। मेरा ख्याल है पिरांदली के एक चरित्र ने कहा था कि तथ्य बोरे की तरह होते हैं। जब तक उनमें कुछ भरा न जाए वे खड़े नहीं होते। हेस्टिंग्स के लड़ाई एक हज़ार छियासठ में लड़ी गई। इस जानकारी में हमारी दिलचस्पी का कारण यही है कि इतिहासकार इसे एक बड़ी ऐतिहासिक घटना मानते हैं। इतिहासकार ने निजी कारणों से यह तय किया कि रूबिकान नामक उस मामूली सी नदी का सीजर द्वारा पार किया जाना एक ऐतिहासिक तथ्य है, जबकि उसके पहले और बाद में जिन करोड़ों लोगों ने उसे पार किया उनमें किसी की दिलचस्पी नहीं है। इतिहासकारों ने उन्हें ऐतिहासिक तथ्य के रूप में स्वीकार नहीं किया। दरअसल एक घंटा पहले पैदल, साइकिल या कार पर आप लोग इस भवन में आए, यह अतीत का वैसा ही एक तथ्य है जैसा सीजर का रूबिकान नदी पार करना है, मगर इतिहासकार संभवतः इसकी उपेक्षा कर जाएँगे। प्रो शून्य टैलकाट पार्सन्स ने एक बार विज्ञान के बारे में कहा था कि वह यथार्थ के अनुभवाश्रयी स्थिति ज्ञान की विनिष्ट प्रक्रिया है।
इसे और सरल शब्दों में कहा जा सकता था मगर और दूसरी चीज़ों के साथ साथ इतिहास की भी वही प्रक्रिया है। इतिहासकार आवश्यक रूप से चुनाव पर बल देता है। एक कुतर्क यह दिया जाता है कि ऐतिहासिक तथ्य वस्तुगत तथा इतिहासकार की व्याख्या से एकदम अलग स्वतंत्र अस्तित्व रखते हैं। मगर इस असंगत विश्वास को तोड़ना कठिन है। आइए हम उस प्रक्रिया को देखें जिसके अधीन अतीत का एक सामान्य सा तथ्य ऐतिहासिक तथ्य में रूपांतरित हो जाता है। स्टेली ब्रिज वैक्स में 1850 में जिंजरब्रेड अदरक की रोटी के एक खोमचे वाले को एक क्रुद्ध भीड़ ने मामूली सी बात पर पीट पीट कर मार डाला था। क्या यह एक ऐतिहासिक तथ्य है? साल भर पहले अगर यह सवाल मुझसे कोई पूछता तो बेझिझक मेरा जवाब होता, नहीं। इस घटना का ज़िक्र एक प्रत्यक्षदर्शी ने अपने संस्मरण में किया जिस पर किसी का ध्यान ही नहीं गया। किसी इतिहासकार ने इस घटना को उल्लेखनीय माना हो, ऐसा मैंने नहीं देखा। साल भर पहले डा शून्य किटसन क्लार्क ने ऑक्सफोर्ड की फोर्ड भाषणमाला में इस घटना का ज़िक्र किया। क्या यह घटना इससे ऐतिहासिक तथ्य बनी? मेरा ख्याल है अभी नहीं। इस तथ्य की मौजूदा स्थिति यह है कि ऐतिहासिक तथ्यों के चुने गए क्लब के सदस्यों में इसका नाम शामिल करने का प्रस्ताव किया जा चुका है। अब इसे एक समर्थक और एक प्रचारक चाहिए। संभव है कि अगले कुछ सालों में हम यह देखें कि पहले यह तथ्य फुटनोट में आए और फिर लेखों और पुस्तकों में 19वीं शताब्दी के इंग्लैंड का चित्र प्रस्तुत करे। इस प्रकार अगले 20 या 30 सालों के अंदर यह एक स्थापित ऐतिहासिक तथ्य बन सकता है। इसके विपरीत ऐसा भी हो सकता है कि कोई इसे उठाए ही नहीं और तब यह अतीत की उसी अनैतिहासिक तथ्यों की भीड़ में जा मिलेगा, विस्मृत हो जाएगा, जहाँ से डा शून्य किटसन क्लार्क ने उदारतापूर्वक इसका उद्धार करने की कोशिश की थी। इन दोनों में से कौन सी स्थिति घटित होगी इसका निर्णय कैसे किया जाए? मेरा ख्याल है इसका निर्णय इस बात पर निर्भर करेगा कि अन्य इतिहासकार उस सिद्धांत या व्याख्या को उल्लेखनीय और तथ्यपरक मानते हैं या नहीं जिसके समर्थन में डा शून्य किटसन क्लार्क ने इस घटना का उल्लेख किया है। ऐतिहासिक तथ्य के रूप में इसकी स्थिति इसकी व्याख्या के प्रश्न से जुड़ी रहेगी। व्याख्या का यह तत्व इतिहास के हर तथ्य के साथ जुड़ा रहता है। आप मुझे एक व्यक्तिगत संस्मरण सुनाने की इजाज़त दें। जब मैं विश्वविद्यालय में कई साल पहले प्राचीन इतिहास का अध्ययन कर रहा था तो मेरे विशेष अध्ययन का एक विषय था, फारस युद्धकाल का यूनान। मैंने इस विषय से संबंधित पंद्रह बीस पुस्तकें अपनी अलमारी में जुटा लीं और यह मान बैठा कि अपने विषय से संबंधित तमाम तथ्य जो उन पुस्तकों में एकत्र हैं, मेरी मुट्ठी में हैं। मान लीजिए कि उन पुस्तकों में मेरे विषय से संबंधित तमाम सामग्री और तथ्य जो उस समय तक उपलब्ध हो सकते थे, मुझे प्राप्त थे।
यह बात लगभग सच भी थी, मगर उस समय मेरा ध्यान इस बात की ओर नहीं गया कि मुझे तथ्यों के चुनाव की उस प्रक्रिया की जाँच करनी चाहिए जिसके अनुसार हजारों हजार सामान्य तथ्यों के बीच से उन पुस्तकों में प्राप्त तथ्यों को चुना गया होगा और उन्हें इतिहास के तथ्यों का दर्जा दिया गया होगा। मुझे लगता है कि आज भी प्राचीन तथा मध्यकालीन इतिहास का यह एक प्रमुख आकर्षण है कि हम अक्सर इस भ्रम के शिकार हो जाते हैं कि उस काल के तमाम तथ्य हमारी पहुँच की परिधि में सुविधापूर्वक प्राप्त हैं। ऐतिहासिक तथ्यों तथा दूसरे सामान्य तथ्यों के बीच जो खाई निरंतर बनी रहती है वह हमारे दिमाग से गायब हो जाती है, क्योंकि हम यह मान लेते हैं कि जो थोड़े से तथ्य हमें प्राप्त हैं वे सब ऐतिहासिक तथ्य हैं। प्राचीन तथा मध्यकालीन इतिहास पर काम करने वाले बरी ने कहा था, प्राचीन तथा मध्यकालीन इतिहास की पुस्तकें अंतरालों से भरी पड़ी हैं। इतिहास को एक बड़ी आरी कहा गया है जिसके कई दांत गायब हैं। लेकिन असली कठिनाई अंतराल की नहीं है। पांचवीं सदी ईसा पूर्व के यूनान की हमारी तस्वीर अपूर्ण है। इसलिए नहीं कि किसी दुर्घटनावश इसके तमाम छोटे टुकड़े गायब हो गए हैं, बल्कि इसलिए कि यह तस्वीर कमोवेश एथेंस नगर में रहने वाले एक छोटे से दल ने प्रस्तुत की है। एक एथेंस नागरिक की नज़रों में पांचवीं सदी का यूनान कैसा था इसके बारे में हमें काफ़ी कुछ पता है, मगर किसी स्पार्टा नागरिक, कोरिथिया या थिबी नागरिक की नज़रों में उसका रूप क्या था इसके बारे में हमें प्रायः कुछ भी नहीं मालूम। किसी फारसी या गुलाम या किसी दूसरे एथेंस के प्रवासी की निगाहों में वह तस्वीर क्या थी, इसे तो हम छोड़ ही दें। हमारी तस्वीर का खाका पहले से हमारे लिए तय कर दिया गया था और उसकी रेखाओं का चुनाव कर लिया गया था। एमा किमी दुर्घटनावश नहीं हुआ, बल्कि जाने अनजाने एक विशेष दृष्टिकोण वाले लोगों द्वारा हुआ जिन्होंने केवल उन्हीं तथ्यों का चुनाव किया जो उनके दृष्टिकोण का समर्थन करते थे और जिन दृष्टिकोण को ये भविष्य के लिए छोड़ जाना चाहते थे। इसी प्रकार मध्यकालीन इतिहास पर किसी आधुनिक पुस्तक में हम पढ़ते हैं कि मध्य युग के लोग धर्म से गहरे जुड़े हुए थे। तो मैं सोचता हूँ कि हमें इस तथ्य का पता कैसे चला या कि क्या यह सच है। मध्यकालीन इतिहास के तथ्य के रूप में हमें जो कुछ मिलता है उसका चुनाव ऐसे इतिहासकारों की ऐसी पीढ़ियों द्वारा किया गया था जिनके लिए धर्म का सिद्धांत और व्यवहार एक पेशा था। इसीलिए उन्होंने इसे अत्यंत महत्वपूर्ण माना और इससे संबंधित हर चीज़ लिख गए। इसके अतिरिक्त जो दूसरी चीजें थीं उन्हें बहुत कम छुआ। 1917 की क्रांति ने रूसी किसान की अत्यंत धार्मिक तस्वीर को नष्ट कर दिया। मध्यकालीन मनुष्य की यह धार्मिक तस्वीर सच्ची हो या झूठी, तोड़ी नहीं जा सकती, क्योंकि उसके बारे में हमें आज जो भी तथ्य प्राप्त हैं हमारे लिए उनका चुनाव बहुत पहले ऐसे लोगों द्वारा किया गया जो उनमें विश्वास रखते थे और चाहते थे कि दूसरे भी उनमें विश्वास करें।
तथ्य का एक बहुत बड़ा भाग, जिसमें शायद हमें इसका विरोधी प्रमाण मिलता, नष्ट हो चुका है और पुनः कभी नहीं पाया जा सकता। इतिहासकारों की अनेक व्यतीत पीढ़ियों के मृत हाथों ने, अज्ञात लेखकों तथा तिथिविदों ने हमारे अतीत का सांचा पूर्व निश्चित तरीके से गढ़ दिया है जिसके खिलाफ किसी सुनवाई की कोई संभावना नहीं है। प्रो शून्य बैरिकलो जो मध्ययुगीन इतिहास के आत्म प्रशिक्षित अध्येता हैं, कहते हैं, हम जो इतिहास पढ़ते हैं, हालाँकि वह तथ्यों पर आधारित है, ठीक ठीक कहा जाए तो एकदम यथातथ्य नहीं है बल्कि स्वीकृत फैसलों का एक सिलसिला है। 110। आइए हम आधुनिक इतिहास की उस दुर्गति पर नज़र दौड़ाएँ जो थोड़ी अलग होते हुए भी समान रूप से गंभीर है। प्राचीन तथा मध्ययुगीन इतिहासकार को अतीत की उस विशाल मंथनशील प्रक्रिया का कृतज्ञ होना चाहिए जिसने एक लंबी अवधि में ऐतिहासिक तथ्यों की एक सुविधाप्रद राशि उसके सामने ला रखी है। जैसा लेटिन स्ट्रेची ने अपने खास शरारती अंदाज में कहा है, इतिहासकार की पहली आवश्यकता है अज्ञान। अज्ञान, जो उसके लिए चीजों को स्पष्ट और सरल बताता है, जो चुनाव करता है और छोड़ता जाता है। कभी कभी जब मुझे प्राचीन तथा मध्यकालीन इतिहास पर काम करने वाले अपने साथी इतिहासकारों की अपूर्व दक्षता से ईर्ष्या होती है, तो मैं इस विचार में संतोष पाता हूँ कि वे इतने दक्ष केवल इसलिए हैं कि उन्हें अपने विषय का इतना अज्ञान है। इस बने बनाए अज्ञान का कोई लाभ आधुनिक इतिहासकार को नहीं मिलता। यह आवश्यक अज्ञान उसे खुद पैदा करना पड़ता है। जितनी ही उसे इसमें सफलता मिलती है उतना ही वह अपने समय के पास आता जाता है। इस तरह उसका कर्तव्य दोहरा हो जाता है, महत्वपूर्ण तथ्यों को ऐतिहासिक तथ्यों के रूप में बदलना और बाकी महत्वहीन तथ्यों को अनैतिहासिक करार देकर रद्द कर देना। किंतु यह कर्तव्य 19वीं शताब्दी में प्रचलित इस पाखंड के विपरीत है कि इतिहास बहुसंख्यक सुनिश्चित तथा वस्तुगत तथ्यों का एक संकलन होता है। अगर कोई इस पाखंड के प्रति समर्पित हो जाए तो उसे या तो कुकर्म मानकर इतिहास का अध्ययन छोड़ देना पड़ता है और डाक टिकट संग्रह जैसा कोई पुरातन से संबंधित काम शुरू कर देना पड़ता है, या फिर पागलखाने में दाखिल होना पड़ता है। इसी पाखंड के वशीभूत होकर पिछले सौ सालों में आधुनिक इतिहासकार बेहद विनाशकारी परिणामों के शिकार हुए हैं और जर्मनी, ग्रेट ब्रिटेन तथा अमेरिका के आधुनिक इतिहासकारों ने धूल को तरह नीरस तथ्यपरक और इतिवृत्तात्मक इतिहास लेखन का अंबार खड़ा कर दिया है। इन्हीं लोगों के बीच वे भावी इतिहासकार भी हैं जिन्होंने सूक्ष्म तथा विशिष्ट मोनोग्राफ लिखे हैं।
ये भावी इतिहासकार थोड़े से थोड़े विषय के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश में तथ्यों के सागर में डूबकर लापता हो गए हैं। मुझे संदेह है कि इसी पाखंड के कारण उदार तथा कैथोलिक मतावलंबियों के तथाकथित संघर्ष के कारण नहीं। एक्टन जैसे इतिहासकार को हताश होना पड़ा था। अपने एक आरंभिक निबंध में उसने अपने शिक्षक डूलिंगर के बारे में कहा था, वे अपर्याप्त सामग्री के आधार पर नहीं लिखेंगे और उनके लिए सामग्री कभी पूर्ण या पर्याप्त नहीं होगी। बारह यहाँ निश्चित रूप से एक्टन अपने बारे में एक काल्पनिक फैसला दे रहा था। वह एक ऐसा इतिहासकार था जिसने कभी इतिहास नहीं लिखा मगर जिसे इस विश्वविद्यालय के आधुनिक इतिहास के रेगियस चेयर का सबसे प्रतिष्ठित तथा सम्मानित अधिष्ठाता माना जा सकता है। एक्टन ने अपनी मृत्यु के ठीक बाद छपे केबिज मॉडर्न हिस्ट्री की भूमिका में जैसे अपना समाधि लेख लिखते हुए कहा था और अफसोस प्रकट किया था कि इतिहासकार पर जो दबाव पड़ रहे हैं वे उसे एक विद्वान के बजाय विश्वकोश का एक संकलनकर्ता बनाने का खतरा पैदा कर रहे हैं। तेरह कहीं कुछ गड़बड़ था और वह गड़बड़ इसी विश्वास में था जिसके अधीन अथक रूप से ठोस तथ्यों को एकत्र करते जाने की अनवरत क्रिया को ही इतिहास की नींव रखना माना जाता था। गड़बड़ मूलतः इस विश्वास में थी कि तथ्य अपनी बात खुद कहते हैं और हमें बहुतेरे तथ्य प्राप्त नहीं हो सकते। यह विश्वास उन दिनों इतना प्रबल तथा दृढ़ था कि बहुत कम इतिहासकार यह आवश्यक समझते थे, कुछ आज भी इसे अनावश्यक मानते हैं, कि वे खुद से यह सवाल करें कि इतिहास क्या है। 19वीं शताब्दी की तथ्यों के प्रति यह अंधश्रद्धा दस्तावेजों के प्रति पूजा भाव के रूप में प्रतिफलित हुई। तथ्यों के मंदिर में दस्तावेज मूर्ति के समान स्थापित थे। पूजनीय इतिहासकार सिर झुकाए उनका अभिवादन करते थे और उनके बारे में भयमिश्रित आदर भाव से बात करते थे। अगर दस्तावेजों में आपको कोई चीज़ मिलती है तो उसे ज्यों का त्यों ही मान लेना पड़ेगा। मगर जब आप इन दस्तावेजों, डिग्नियों, संधिपत्रों, करपत्रों, व्यक्तिगत विवरणों का अध्ययन करते हैं तो आपको ये क्या बताते हैं? कोई भी दस्तावेज हमें केवल इतना ही बताता है कि उस दस्तावेज का लेखक कितना और कैसा सोचता था, घटनाओं के बारे में उसके विचार क्या थे या कि उसके अनुसार घटनाएँ किस रूप में घटित हुई होंगी या उन्हें लेखक के अनुसार किस रूप में घटित होना चाहिए था, या कि संभवतः अपने विचारों के बारे में जितना या जिस रूप में वह दूसरों को बताना चाहता था या कि वह अपने विचारों के बारे में जो कुछ सोचता था। इनमें से किसी का कोई अर्थ नहीं होता जब तक कि इतिहासकार इनका अध्ययन करके लेखक का तात्पर्य न समझ ले। जब तक इतिहासकार दस्तावेजों में अथवा और कहीं प्राप्त तथ्यों का अध्ययन करके लेखक का तात्पर्य नहीं समझ लेता और प्राप्त तथ्यों की पड़ताल नहीं कर लेता तब तक उनका कोई उपयोग नहीं कर सकता।
दूसरे शब्दों में उन तथ्यों का जो उपयोग वह करता है उसे पड़ताल की प्रक्रिया कहना उचित होगा। मैं जो बात कहना चाहता हूँ उसे एक उदाहरण द्वारा स्पष्ट करना चाहूँगा। मैं जिस घटना का उदाहरण दे रहा हूँ उसके बारे में मुझे पूरी जानकारी है। उन्नीस सौ उनतीस में जब वीमर रिपब्लिक का परराष्ट्र मंत्री गुस्ताव स्ट्रेसमान मरा तो वह बहुत से दस्तावेज पीछे छोड़ गया। 300 बक्सों में भरे हुए ये सरकारी, गैर सरकारी और व्यक्तिगत दस्तावेज पर राष्ट्र मंत्री के रूप में छह साल के उसके कार्यकाल में एकत्र प्रायः सभी कागजात थे। उसके मित्रों और संबंधियों ने सोचा कि इतने महान आदमी की यादगार में एक स्मारक जरूर बनना चाहिए। स्ट्रेसमान के स्वामीभक्त सचिव बर्नहार्ड ने इसका बीड़ा उठाया और तीन साल के अंदर 600 पृष्ठों वाले तीन मोटे ग्रंथ तैयार कर दिए। इन ग्रंथों में उन 300 बक्सों के दस्तावेजों में से चुनी हुई सामग्री ली गई थी और इन्हें एक प्रभावशाली शीर्षक स्ट्रेसमान्स फेरमेशेटनिस देकर छापा गया था। आमतौर पर ये दस्तावेज किसी तहखाने या अटारी में पड़े पड़े नष्ट हो गए होते और हमेशा के लिए हमारी नज़रों से ओझल हो जाते या फिर सौ डेढ़ सौ साल बाद किसी जिज्ञासु विद्वान की नज़र इन पर पड़ती और वह बर्नहार्ड के मूल पाठ से इनका मिलान करता। मगर जो हुआ वह कहीं ज़्यादा नाटकीय था। 1945 से ये दस्तावेज ब्रिटिश तथा अमरीकी सरकारों के हाथ में पड़े। इनके फोटो लेकर सारी फोटोस्टेट प्रतियां पब्लिक रिकॉर्ड ऑफिस लंदन और नेशनल आर्काइव्स वाशिंगटन में विद्वानों के अध्ययन के लिए भेज दी गई ताकि अगर हमारे पास पर्याप्त धैर्य और जिज्ञासा हो तो हम इस बात का पता लगा सकें कि वास्तव में बर्नहार्ड ने क्या किया था। उसने जो कुछ भी किया वह न तो कोई असाधारण बात थी, न ही सदमा पहुंचाने वाली। जब स्ट्रेसमान मरा तो उसकी पश्चिमी राजनीति को कई बड़ी सफलताएं प्राप्त हुई थी, मसलन लोकार्नो, लीग ऑफ नेशंस में जर्मनी का प्रवेश, डाविस और यंग प्लान्स, अमरीकी ऋण और राइनलैंड से मित्र राष्ट्रों की सेनाओं की वापसी। यह स्ट्रेसमान की परराष्ट्र नीति की सफलता के परिणामस्वरूप था और इसीलिए उन दस्तावेजों को महत्व देना उचित लग रहा था। यह अस्वाभाविक नहीं था कि बर्नहार्ड द्वारा दस्तावेजों के चुनाव में इन सफलताओं को आवश्यकता से अधिक प्रतिनिधित्व मिलता। दूसरी ओर स्ट्रेसमान की पूर्वी राजनीति, खास तौर पर सोवियत संघ के साथ उसके संबंध, किसी खास दिशा में अग्रसर नहीं हो पाई थी, इसलिए उन दोनों दस्तावेजों को महत्व नहीं दिया गया जो पूर्वी राजनीति से संबंधित उन समझौता वार्ताओं पर आधारित थे जिनके नतीजे मामूली थे और स्ट्रेसमान का यश बढ़ाने में सहायक नहीं थे। उनके चुनाव में ज़्यादा सख्ती बरती गई थी, जबकि सच्चाई यह थी कि स्ट्रेसमान ने सोवियत संघ के साथ अपने देश के संबंध सुधारने में कहीं ज़्यादा लगातार तथा उत्सुकतापूर्ण प्रयत्न किए थे और कुल मिलाकर उसकी परराष्ट्र नीति में इन प्रयत्नों ने एक बहुत बड़ी भूमिका अदा की थी।
कम से कम बर्नहार्ड के संकलन को पढ़ने पर हमें जो अंदाजा लगता है उससे कहीं ज़्यादा। मगर दस्तावेजों के दूसरे प्रकाशित संकलनों की तुलना में, जिन पर साधारण इतिहासकार इतना अधिक विश्वास करता है, बर्नहार्ड के संकलन अच्छे ही कहे जाएँगे। मेरी कहानी यहीं खत्म नहीं होती। बर्नहार्ड के संकलनों के प्रकाशन के कुछ ही दिनों बाद सत्ता हिटलर के हाथों में आई। जर्मनी से स्ट्रेसमान का नाम मिट गया और उसके दस्तावेज पुस्तकालयों से हटा दिए गए। उनकी अधिकांश प्रतियाँ नष्ट कर दी गईं। आज स्ट्रेसमान्स फेरमेशिटनेस एक दुर्लभ पुस्तक हो गई है। इसके बावजूद पश्चिम में स्ट्रेसमान का यश कम नहीं हुआ। 1935 में एक अंग्रेजी प्रकाशक ने बर्नहार्ड के संकलनों से चुनकर एक संक्षिप्त अंग्रेजी अनुवाद छापा। उसने मूल पुस्तक का एक तिहाई हिस्सा छोड़ दिया। एक बहुत अच्छे जर्मन अनुवादक सुटन ने अनुवाद का काम सफलतापूर्वक किया। अंग्रेजी संस्करण की भूमिका में उसने लिखा कि इसे थोड़ा संक्षिप्त कर दिया गया है। केवल उन दस्तावेजों को छोड़ दिया गया है जिनका अस्थायी महत्व था और जो अंग्रेजी पाठक और विद्यार्थी के लिए ज़्यादा दिलचस्प नहीं थे। ऐसा करना स्वाभाविक था, लेकिन नतीजा यह हुआ कि स्ट्रेसमान की पूर्वी राजनीति, जिसका प्रतिनिधित्व बर्नहार्ड में पहले ही कम था, पाठक की दृष्टि से और ज़्यादा ओझल हो गया। सुटन की पुस्तक में सोवियत संघ की चर्चा कहीं कहीं अवांछित रूप में हुई है और स्ट्रेसमान की पश्चिमी राजनीति ही मुख्य रूप से उभरी है। फिर भी यह कहना ज़्यादा सही होगा कि पश्चिमी दुनिया के लिए स्ट्रेसमान की परराष्ट्र नीति का वास्तविक प्रतिनिधित्व बर्नहार्ड तथा स्ट्रेसमान के दस्तावेजों की तुलना में सुटन की पुस्तक ही ज़्यादा कर सकी है। इस विषय के कुछ विशेषज्ञों को मैं अपने इस वक्तव्य में शामिल नहीं कर रहा हूँ। अगर 1945 की बम वर्षा में ये दस्तावेज नष्ट हो गए होते और बर्नहार्ड की पुस्तकों की शेष प्रतियां भी नष्ट हो जाती तो कभी भी सुटन की पुस्तक की सत्यता और प्रामाणिकता पर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाया जा सकता था। मूल दस्तावेजों के अभाव में इस तरह के कई प्रकाशित संकलन इतिहासकारों द्वारा कृतज्ञतापूर्वक अपनाए जाते हैं और उन्हें पक्का प्रमाण माना जाता है। मगर मैं अपनी कहानी को एक कदम और आगे बढ़ाना चाहता हूँ। आइए हम बर्नहार्ड और सुटन को भूल जाएं। किसी यूरोपीय इतिहास की पिछले दिनों घटी महत्वपूर्ण घटना को लें जिसमें भूमिका अदा करने वाले व्यक्तित्वों और व्यक्तियों के प्रामाणिक दस्तावेज हमें प्राप्त हैं। ये दस्तावेज हमें क्या बताते हैं? दूसरी चीजों के साथ हमें उनमें बर्लिन के सोवियत राजदूत के साथ स्ट्रेसमान की सैकड़ों वार्ताओं के और चिचेरिन के साथ प्रायः एक दर्जन वार्ताओं के विवरण प्राप्त हैं। इन विवरणों में एक बात आम तौर पर देखी जा सकती है।
वह यह है कि इन वार्ताओं में स्ट्रेसमान ही अधिक बोला है और उसकी बातचीत तर्कपूर्ण तथा विश्वसनीय है, जबकि दूसरे पक्ष के तर्क मामूली, उलझे हुए और अविश्वसनीय हैं। राजनयिक वार्ताओं से संबंधित दस्तावेजों की यह एक परिचित प्रवृत्ति है। ये दस्तावेज़ हमें यह नहीं बताते कि वस्तुतः हुआ क्या था, बल्कि केवल यह बताते हैं कि स्ट्रेसमान के विचार से क्या घटित हुआ था या वह दूसरों को इस घटना के बारे में सोचने के लिए क्या दे रहा था या कि शायद वह खुद जो कुछ उस घटना के बारे में सोचता था वही दिया गया था। सुटन और बर्नहार्ड ही नहीं बल्कि खुद स्ट्रेसमान ने तथ्यों के चुनाव की प्रक्रिया शुरू कर दी थी। अगर हमारे पास इन्हीं वार्ताओं के चिचेरिन द्वारा लिखे विवरण होते तो हम केवल यह जान पाते कि चिचेरिन उन घटनाओं के बारे में क्या सोचता था। मगर वास्तव में क्या घटित हुआ इसे इतिहासकार को नए सिरे से अपने दिमाग में पुनर्निर्मित करना होगा। तथ्य और दस्तावेज़ निश्चय ही इतिहासकार के लिए ज़रूरी होते हैं, मगर वे उसके लिए अंधश्रद्धा की वस्तु नहीं होते। दस्तावेज़ और तथ्य अपने आप में इतिहास नहीं होते, और न ही इतिहास क्या है, जैसे थका देने वाले प्रश्न के वे बने बनाए उत्तर ही होते हैं। यहाँ मैं इस प्रश्न पर विचार करूँगा कि आमतौर पर 19वीं शताब्दी के इतिहासकार इतिहास दर्शन के प्रति इतने उदासीन क्यों रहे। इतिहास दर्शन शब्द का आविष्कार वाल्टेयर ने किया था और तब से विभिन्न अर्थों में इसका प्रयोग होता आया है। किन मुझे इजाज़त दी जाए कि मैं केवल एक अर्थ में यानी इतिहास क्या है, इस प्रश्न के उत्तर के रूप में इसका प्रयोग करूँ। पश्चिमी यूरोप के बुद्धिजीवियों के लिए 19वीं शताब्दी एक खुशहाल समय था जो आत्मविश्वास और आशावादिता उत्पन्न करता था। कुल मिलाकर तथ्य संतोषजनक थे और उनके बारे में टेढ़े मेढ़े सवाल पूछने की प्रवृत्ति अपेक्षाकृत कम थी। रैक का यह पवित्र विश्वास था कि अगर इतिहासकार तथ्यों की देखभाल कर सके तो इतिहास का अर्थ भगवत कृपा पर छोड़ दिया जाना चाहिए। और बहाड अपने विचारों में जरा और आधुनिक संशयवाद के साथ कहता था, हमें परम ज्ञान के आशयों की दीक्षा अभी नहीं मिली है। इसके बहुत बाद 1931 में प्रो शून्य बटरफील्ड ने स्पष्ट संतोष के साथ कहा था कि वस्तुओं की प्रकृति के बारे में और यहाँ तक कि अपने विषय की प्रकृति के बारे में इतिहासकारों ने बहुत कम विचार किया है। पंद्रह लेकिन इस भाषणमाला में मेरे पूर्व भाषणकर्ता डा शून्य ए शून्य एल शून्य रोसे ने उचित रूप से आलोचना करते हुए सर विंस्टन चर्चिल द्वारा लिखित प्रथम विश्वयुद्ध पर आधारित पुस्तक वर्ल्ड क्राइसिस के बारे में लिखा है कि यह पुस्तक जहाँ व्यक्तित्व, स्पष्टता तथा शक्ति में ट्रॉट्स्की द्वारा लिखित history of the Russian revolution का मुकाबला कर सकती है, वहीं एक मायने में यह उससे निम्न स्तर की भी है क्योंकि इसके पीछे कोई इतिहास दर्शन नहीं है।
सोलह ब्रिटिश इतिहासकार इस प्रश्न से अलग रहे। इसलिए नहीं कि उनके अनुसार इतिहास का कोई अर्थ नहीं होता, बल्कि इसलिए कि उनका विश्वास था कि इतिहास का अर्थ स्पष्ट और स्वतः प्रमाणित है। इतिहास का 19वीं शताब्दी का उदारवादी दृष्टिकोण लेसेज-फेयर हस्तक्षेप नीति के आर्थिक सिद्धांत से बहुत अधिक मेल खाता था और साथ ही एक संतुष्ट तथा आत्मविश्वासपूर्ण विश्व दृष्टिकोण का परिणाम था। प्रत्येक व्यक्ति अपना कार्य अच्छी तरह करता चले तो अदृश्य हाथ विश्व संतुलन बनाए रखेंगे। ऐतिहासिक तथ्य अपने आप में उस परम तथ्य का प्रदर्शन करते थे जो स्पष्ट रूप से लाभकारी था और अनंत उच्चतर प्रगति की ओर ले जाने वाला था। वह एक भोलेपन का युग था और इतिहासकार अदन के बाग में इतिहास के देवता के सम्मुख बेशर्म होकर नंगे चले जाते थे। उनके पास अपने नंगेपन को ढकने के लिए दर्शन का एक भी टुकड़ा नहीं था। समय बीत चुका है और हमें अपने पाप का ज्ञान प्राप्त हुआ है कि हमारा पतन हुआ है। वे इतिहासकार जो आज भी इतिहास दर्शन की परवाह न करने का बहाना बना रहे हैं, उनका प्रयास वैसा ही व्यर्थ और प्रवंचनापूर्ण है जैसे किसी न्यूडिस्ट कॉलोनी के सदस्य अपने बगीचे में निर्वस्त्र होकर घूमें और यह सोचें कि उनका बगीचा अदन का बाग हो जाएगा। आज इस टेढ़े सवाल से हम नजर नहीं चुरा सकते। इतिहास क्या है, इस प्रश्न पर पिछले पाँच वर्षों में काफी गंभीर कार्य किए गए हैं। इतिहास में तथ्यों की प्रमुखता और एकछत्रता को पहली चुनौती 19वीं शताब्दी के नवें और अंतिम दशक में जर्मनी से मिली। जर्मनी, जिसे 19वीं शताब्दी के उदारतावाद को बाद में उखाड़ फेंकने के लिए एक अहम भूमिका अदा करनी थी। आज उन दार्शनिकों के नाम प्रसिद्ध नहीं हैं जिन्होंने यह चुनौती दी थी। उनमें से एक थे डिल्थी, जिनको पिछले दिनों ग्रेट ब्रिटेन में कुछ मान्यता प्राप्त हुई है, हालाँकि बहुत देर से। 20वीं शताब्दी के आरंभ के पूर्व इस देश में काफी प्रगति और आत्मविश्वास था। तथ्य संप्रदाय पर हमला करने वालों पर ध्यान नहीं दिया जाता था। परंतु इस शताब्दी के आरंभ में यह प्रकाश इटली में प्रज्वलित हुआ। वहां क्रोसे इतिहास दर्शन की बात कर रहा था जो स्पष्टत अपने पूर्ववर्ती जर्मन दार्शनिकों से प्रभावित था। क्रोसे ने घोषणा की कि सभी इतिहास समसामयिक इतिहास एक होते हैं। इसका अर्थ यह कि इतिहास लेखन आवश्यक रूप से वर्तमान की आँखों से और वर्तमान की समस्याओं के प्रकाश में अतीत को देखना है और इतिहासकार का मुख्य कार्य विवरण देना नहीं बल्कि मूल्यांकन करना होता है, क्योंकि अगर वह मूल्यांकन न करे तो उसे कैसे पता चलेगा कि क्या लिखना है।
1910 में अमरीकी इतिहासकार कार्ल बेकर ने जानबूझकर उत्तेजित करने वाली भाषा का इस्तेमाल करते हुए कहा था, इतिहास के तथ्य किसी भी इतिहासकार के लिए तब तक अस्तित्व में नहीं आते जब तक वह उनका निर्माण नहीं करता। अठारह इन चुनौतियों पर उस समय ध्यान नहीं दिया गया। 1920 के बाद ही फ्रांस और ग्रेट ब्रिटेन में क्रोसे को महत्व दिया जाने लगा। संभवतः इसका कारण यह नहीं था कि अपने जर्मन पूर्ववर्तियों की अपेक्षा क्रोसे अधिक सूक्ष्म चिंतक और बेहतर शैलीकार था, बल्कि इसलिए कि प्रथम विश्व युद्ध के बाद 1914 के पूर्व काल की अपेक्षा तथ्यों की चमक फीकी पड़ गई थी और हम खुद एक ऐसे दर्शन को स्वीकार करने की मनस्थिति में आ गए थे जो उनके सम्मान को धुंधला कर दे। ऑक्सफोर्ड दार्शनिक तथा इतिहासकार कालिंगवुड पर क्रोसे का अच्छा खासा प्रभाव था। कालिंगवुड बीसवीं शताब्दी का अकेला अंग्रेज विचारक है जिसने इतिहास दर्शन को महत्वपूर्ण योगदान दिया। उसने जिस व्यवस्थित पुस्तक की योजना बनाई थी उसे लिखने के लिए तो वह जीवित न रह सका, किंतु उसके मरने के बाद उसके प्रकाशित तथा अप्रकाशित निबंधों का एक संग्रह दी आइडिया ऑफ हिस्ट्री शीर्षक से 1945 में प्रकाशित हुआ। कालिंगवुड के दृष्टिकोण को हम संक्षेप में निम्नलिखित रूप में प्रस्तुत कर सकते हैं। इतिहास दर्शन का संबंध न तो अपने आप में अतीत से होता है, नहीं अपने आप में अतीत के बारे में इतिहासकार के विचारों से, बल्कि उसका संबंध इन दोनों के पारस्परिक संबंध से होता है। यह सिद्धांत वाक्य इतिहास शब्द के दो प्रचलित अर्थों को प्रतिबिंबित करता है। एक, इतिहासकार द्वारा की गई पड़ताल और दूसरा अतीत की घटनाओं का वह क्रम जिनकी वह पड़ताल करता है। अतीत जिसका इतिहासकार अध्ययन करता है मृत अतीत नहीं होता, बल्कि ऐसा अतीत होता है जो किन्हीं अर्थों में वर्तमान में भी जीवित रहता है। किंतु इतिहासकार के लिए अतीत में घटित घटनाएँ तब तक होती हैं जब तक वह उनके पीछे कार्यरत विचार को नहीं समझ लेता। अतएव प्रत्येक इतिहास विचार का इतिहास होता है और इतिहास इतिहासकार के मन में उन विचारों का पुनर्निर्माण होता है जिनका इतिहास वह अध्ययन कर रहा होता है। इतिहासकार के मन में अतीत का पुनर्निर्माण उसके अनुभूत प्रमाणों पर आधारित होता है, मगर अपने आप में यह एक अनुभवाश्री प्रक्रिया नहीं है और केवल तथ्यों के वर्णन तक सीमित नहीं हो सकती। इसके विपरीत पुनर्निर्माण की यह प्रक्रिया तथ्यों के चुनाव और व्याख्या को निर्धारित करती है और सचमुच यही उन्हें ऐतिहासिक तथ्य बनाती है। इस मुद्दे पर प्रो शून्य ओक शाट के विचार कालिंगवुड से मिलते हैं। उनके अनुसार इतिहास इतिहासकार का अनुभव है। इतिहासकार के अलावा और कोई इसका निर्माण नहीं करता और उसका निर्माण करने का एकमात्र रास्ता है इतिहास लेखन। यह गवेषणापूर्ण आलोचना अपनी गंभीर सीमाओं के बावजूद कुछ उपेक्षित सत्यों को प्रकाश में लाती है।
पहली बात तो यह कि इतिहास के तथ्य हमें कभी शुद्ध रूप में नहीं मिलते क्योंकि शुद्ध रूप में वे न रहते हैं और न रह सकते हैं, वे हमेशा लेखक के मस्तिष्क में रंग कर आते हैं। बाद में जब हम इतिहास का कोई कार्य शुरू करते हैं तो हमारा ध्यान सबसे पहले उसमें प्राप्त तथ्यों पर केंद्रित नहीं होना चाहिए, बल्कि उस इतिहासकार पर होना चाहिए जिसने उसे लिखा है। उदाहरण के रूप में हम उस महान इतिहासकार को लें जिसके सम्मान में और जिसके नाम पर यह व्याख्यान माला चलाई जा रही है। जैसा जी शून्य एम शून्य ट्रेवेलान ने अपनी आत्मकथा में लिखा है। उनका पालन पोषण एक ऐसे परिवार में हुआ था जिसमें बिग परंपरा काफ़ी मात्रा में वर्तमान थी। बीस मैं आशा करता हूँ कि अगर मैं उसे हविक परंपरा का अंतिम महान उदारवादी अंग्रेज़ इतिहासकार कहूँ तो उसे स्वीकार करने में उसे आपत्ति न होगी। वह अपनी वंश परंपरा की जड़ें महान हविग इतिहासकार जॉर्ज ओटो ट्रेवेलान से लेकर बिग इतिहासकारों में महानतम मैकाले तक यूँ ही खोजता नहीं फिरता। उसी पृष्ठभूमि में ट्रेवेलान की श्रेष्ठतम तथा सबसे परिपक्व कृति इंग्लैंड अंडर क्वीन एन लिखी गई थी। इस कृति का पूरा अर्थ तथा महत्व पाठक के सामने तभी स्पष्ट होगा जब वह इसे उक्त पृष्ठभूमि में रखकर देखे। ऐसा करने में असफल होने का कोई बहाना पाठक के लिए उपरोक्त लेखक नहीं छोड़ता। अगर जासूसी उपन्यासों के प्रेमी पाठकों की टेक्निक के अनुसार आप अंतिम पृष्ठों को पहले पढ़ें तो आप पाएँगे कि तीसरे खंड के अंतिम कुछ पृष्ठों में इतिहास को बिग दृष्टि से व्याख्यायित करने की प्रणाली के बेहतरीन उदाहरण के रूप में पुस्तक का सार दिया गया है। आप देखेंगे कि ट्रेवेलान बिग परंपरा के उद्भव और विकास को खोजने की कोशिश कर रहा है। और इसके जन्मदाता विलियम तृतीय की मृत्यु के बाद के वर्षों में इस परंपरा की जड़ों को बहुत ही सफ़ाई तथा मजबूती से स्थापित करना चाहता है। हालाँकि शायद क्वीन एन के शासनकाल की घटनाओं की यह एकमात्र संभव व्याख्या नहीं है, फिर भी यह एक वास्तविक और ट्रेवेलान के हाथों में एक फलप्रद व्याख्या है। इसको पूरी तौर से समझने के लिए आपको यह जानना आवश्यक होगा कि इतिहासकार क्या कर रहा है, क्योंकि जैसा कि कालिंगवुड कहता है, यदि इतिहासकार के लिए यह ज़रूरी है कि वह अपने ऐतिहासिक चरित्रों के मानसिक स्वरूप को अपने मस्तिष्क में पुनर्निर्मित करे तो क्रमशः पाठक के लिए भी यह ज़रूरी होना चाहिए कि इतिहासकार के मानसिक स्वरूप को अपने मस्तिष्क में पुनर्निर्मित कर ले। तथ्यों का अध्ययन शुरू करने से पहले इतिहासकार का अध्ययन शुरू करना चाहिए। कुल मिलाकर यह कोई कठिन काम नहीं है। यह एक ऐसा काम है जो माध्यमिक स्कूल का विद्यार्थी करता है जब उसमें सेंट जूड के महान विद्वान जोन्स की कोई पुस्तक पढ़ने को कहा जाता है तो वह सेंट जूड के अपने किसी दोस्त से पहले पूछता है, यार, ये तुम्हारा जोन्स कैसा आदमी है? उसे क्या परेशानी है? जब आप इतिहास की कोई पुस्तक पढ़ते हैं तो हमेशा कान लगाकर उसके पीछे की आवाज़ को सुनें।
अगर आपको कोई आवाज़ नहीं सुनाई पड़ती तो इसका एक मतलब तो यह है कि आप एकदम बहरे हैं और दूसरा यह कि आपका इतिहासकार एकदम बोर्ड है। इतिहास के तथ्य मछुआरे की पटरी पर पड़ी मरी हुई मछलियाँ नहीं हैं। वे जीवित मछलियों की तरह हैं जो एक विशाल तथा अगाध समुद्र में तैर रही हैं। इतिहासकार के हाथ में कौन सी मछलियाँ आएँगी यह कुछ तो संयोग पर निर्भर करता है, मगर मुख्यतः इस बात पर निर्भर करता है कि वह समुद्र के किस हिस्से में मछली मारने का इरादा रखता है और किस ढंग से कांटों का इस्तेमाल करता है। कुल मिलाकर इतिहासकार जिस प्रकार के तथ्यों की खोज कर रहा है उसी प्रकार के तथ्यों को पाएगा। इतिहास का अर्थ है व्याख्या। सचमुच अगर सर जॉर्ज क्लार्क को सिर के बल खड़ा करके हम इतिहास को व्याख्याओं की गुठली पर लिपटा विवादास्पद तथ्यों का गूदा कहें तो मेरा कथन निश्चित रूप से एकांगी और भ्रामक होगा। लेकिन उनके मूल कथन से अधिक नहीं। दूसरा मुद्दा कहीं ज़्यादा परिचित है और वह यह है कि उसे उन व्यक्तियों के मानसिक स्वरूप और उनके कार्यों के पीछे काम करने वाले विचारों की कल्पनात्मक समझ होनी चाहिए जिनको लेकर वह इतिहास लिख रहा है। मैं जानबूझकर सहानुभूति के बजाय कल्पनात्मक समझ का प्रयोग कर रहा हूँ जिससे सहानुभूति को सहमति न मान लिया जाए। जहाँ तक मध्यकालीन इतिहास का प्रश्न है 19वीं शताब्दी कमज़ोर थी क्योंकि उस पर मध्ययुगीन अंधविश्वासों और क्रूरताओं का इतना प्रभाव था कि उस युग के इतिहासकारों के लिए मध्ययुगीन मानव की कल्पनात्मक समझ रखना संभव न था। थर्टी ईयर्स वार के बारे में बहार्ड के इस तिरस्कारपूर्ण कथन को लें, किसी भी संप्रदाय के लिए चाहे वह कैथोलिक हो या प्रोटेस्टेंट, अपनी मुक्ति को राष्ट्र की एकता के मुकाबले प्राथमिकता देना निंदनीय है। इक्कीस उन्नीसवीं शताब्दी के उदारवादी इतिहासकार के लिए उन लोगों की मानसिकता में प्रवेश करना बहुत कठिन है जिन्होंने थर्टी ईयर्स वार में हिस्सा लिया, क्योंकि वह इस विश्वास को लेकर पले थे कि अपने देश की रक्षा के लिए मरना मारना प्रशंसनीय है, जबकि अपने धर्म के लिए किसी की जान लेना दुष्टता और पागलपन का परिचायक है। जिस क्षेत्र में मैं अभी काम कर रहा हूँ उसमें यह कठिनाई खास तौर से आती है। अंग्रेजी भाषा भाषी देशों में पिछले दस सालों में सोवियत संघ के बारे में जो कुछ लिखा गया है और सोवियत संघ ने अंग्रेजी भाषा भाषी देशों के बारे में जो कुछ लिखा गया है वह उनकी इस असमर्थता का परिचय देता है कि उनके पास कल्पनात्मक समझ की मात्रा एकदम नहीं है। उनकी समझ में इसीलिए यह नहीं आता कि दूसरे पक्ष का मस्तिष्क कैसे काम कर रहा है। यही कारण है कि उन्हें दूसरे पक्ष के कार्य और मंतव्य निहायत अर्थहीन, दोषपूर्ण और पाखंडपूर्ण लगते हैं। जब तक इतिहासकार उन लोगों के मस्तिष्क के साथ संप्रेषण नहीं स्थापित कर लेता जिन लोगों के बारे में वह लिख रहा है, तब तक वह इतिहास नहीं लिख सकता। तीसरा मुद्दा यह है कि हम केवल वर्तमान की आँखों से ही अतीत को देख समझ सकते हैं।
इतिहासकार अपने युग के साथ अपने मानवीय अस्तित्व की शर्तों पर जुड़ा होता है। यहाँ तक कि प्रजातंत्र, साम्राज्य, युद्ध और क्रांति आदि शब्द भी अपनी एक तात्कालिक ध्वनि रखते हैं। इन तात्कालिक ध्वनियों से इतिहासकार उन्हें मुक्त नहीं कर सकता। प्राचीन युग के इतिहासकारों ने पोलिस और प्लेब्स जैसे शब्दों का प्रयोग मूल अर्थ में करना शुरू कर दिया है। ऐसा वह यह दिखाने के लिए कर रहे हैं कि वे इस जाल में नहीं फंसे। इसका कोई लाभ नहीं भी। वर्तमान में रहते हैं और पुराने तथा अपरिचित शब्दों का प्रयोग करके अतीत में जाने का धोखा वे नहीं खड़ा कर सकते। ठीक उसी तरह जैसे क्लैमिस पहनकर भाषण देने से वे बेहतर यूनानी इतिहासकार और टोगा पहनकर भाषण देने से बेहतर रोमन इतिहासकार नहीं बन सकते। पेरिस की भीड़ को जिसने फ्रांसीसी क्रांति में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा की थी, फ्रांसीसी इतिहासकारों ने ले सांक्यूलोत, ले पपलर, ला कनाई, ले भाम्यू जनता के अर्थ में आदि नामों से पुकारा है। उन लोगों के लिए जो इस खेल को समझते हैं, ये नाम एक खास राजनीतिक लगाव और एक विशेष व्याख्या के प्रमाण हैं। इतिहासकार चुनाव करने को बाध्य है। वह तटस्थ नहीं हो सकता क्योंकि भाषा का प्रयोग उसमें बाधक है। बात सिर्फ शब्दों की ही नहीं है। पिछले सौ सालों में यूरोप के शक्ति संतुलन में जो बदलाव आया है उससे फ्रेडरिक महान के प्रति ब्रिटिश इतिहासकारों के रुख ने पलटा खाया है। ईसाई चर्च के अंतर्गत कैथोलिकवाद और प्रोटेस्टेंटवाद के बीच शक्ति संतुलन का जो बदलाव आया है उससे लोयोला, लूथर और कामवेल जैसे व्यक्तित्वों के बारे में भी उनके रुख में परिवर्तन आया है। पिछले 40 सालों में फ्रांसीसी इतिहासकारों द्वारा लिखी इतिहास की कृतियों का साधारण अध्ययन करने से भी यह पता चल जाता है कि 1917 की रूसी क्रांति ने उनके दृष्टिकोणों को कितना प्रभावित किया है। इतिहासकार अतीत में नहीं जीता, वह वर्तमान में जीता है। प्रो शून्य ट्रेवर रोपर का कथन है कि इतिहासकार को अतीत से प्यार करना चाहिए। यह एक अस्पष्ट वक्तव्य है। अतीत से प्यार करने को आसानी से बूढ़े लोगों और पुराने समाजों का अतीत के प्रति रोमानी मोह भी माना जा सकता है। इसका अर्थ यह भी लगाया जा सकता है कि अतीत से प्यार करना वर्तमान और भविष्य में दिलचस्पी और विश्वास की कमी का परिचायक है। तेईस इस सूक्ति के स्थान पर मैं एक दूसरी सूक्ति को तरजीह दूँगा जिसमें कहा गया है कि आदमी को अतीत के बेजान हाथों से खुद को छुड़ा लेना चाहिए। इतिहासकार का काम न तो अतीत को प्यार करना है और न खुद को अतीत से मुक्त करना, बल्कि वर्तमान को समझने के लिए उसे अतीत के अध्ययन में दक्षता प्राप्त करनी चाहिए और अपनी समझ की वर्तमान की कुंजी के रूप में इस्तेमाल करना चाहिए। बहरहाल, जिसे मैं इतिहास का कालिंगवुडीय दृष्टिकोण कहना चाहूँगा, उसकी अगर उपरोक्त अंतर्दृष्टियाँ हैं तो उनके कुछ खतरों का जायजा लेने का वक्त आ गया है।
इतिहास के निर्माण में इतिहासकार की भूमिका है पूर्ण रूप से किसी भी वस्तुपरक इतिहास को नकार देना। यही उसका तार्किक परिणाम है। इतिहास वही है जो इतिहासकार बनाता है। अपने एक अप्रकाशित नोट में, जिसका उद्धरण उसके संपादक ने दिया था, कालिंगवुड एक समय इसी नतीजे पर पहुँचा था। सेंट आगस्टीन आदिकालीन ईसाइयत की दृष्टि से इतिहास को देखते थे। टिलामान सत्रहवीं शताब्दी के फ्रांसीसी की दृष्टि से, गिबन अठारहवीं शताब्दी के अरेगज की दृष्टि से और मामसेन उन्नीसवीं शताब्दी के जर्मन की दृष्टि से इतिहास को देखते थे। यह पूछने का कोई फायदा नहीं कि इनमें से किसका दृष्टिकोण सही था। इनमें से हर एक दृष्टिकोण उस इतिहासकार के लिए एकमात्र संभव दृष्टिकोण था। यह वक्तव्य पूर्णतया संशयवादी है, जैसा कि फ्रॉइड का यह वक्तव्य है कि इतिहास किसी बच्चे के खिलौने वाले अक्षरों की तरह होता है जिसकी मदद से हम जो शब्द चाहें वही लिख सकते हैं। 25 कैंची और गोंद से तैयार किए गए इतिहास के विरोध में अर्थात इतिहास तथ्यों का संकलन होता है, इस दृष्टिकोण के विरोध में कालिंगवुड के विचार इस विचार के काफी नजदीक आ जाते हैं कि इतिहास मानव मस्तिष्क के ताने बाने से बुना जाता है। इससे हम प्रायः उन्हीं निष्कर्षों पर पहुँचते हैं जिन्हें सर जॉर्ज क्लार्क ने हमारे सामने रखा था और जिसे मैं पहले उद्धृत कर चुका हूं कि वस्तुपरक ऐतिहासिक सत्य जैसी कोई चीज नहीं होती। इतिहास का कोई अर्थ नहीं होता। इस सिद्धांत के बदले में हमें यह सिद्धांत दिया जाता है कि इतिहास के अनगिनत अर्थ होते हैं और उनमें से कोई भी दूसरे से ज्यादा सही नहीं होता। इस सिद्धांत के भी वही निष्कर्ष निकलते हैं। यह दूसरा सिद्धांत भी पहले के समान ही समर्थन योग्य नहीं है। यह निष्कर्ष निकालना उचित नहीं होगा कि चूंकि भिन्न भिन्न कोणों से एक पहाड़ की शक्ल भिन्न दिखाई देती है इसलिए इसका कोई वास्तविक रूप नहीं है या इसके अनंत रूप हैं। इसी प्रकार इतिहास के तथ्यों को स्थापित करने के लिए व्याख्याएँ चूंकि एक आवश्यक भूमिका अदा करती हैं और चूंकि कोई भी वर्तमान व्याख्या पूर्णतया वस्तुपरक नहीं है। एक व्याख्या दूसरी जैसी ही है तो इसका अर्थ यह नहीं होता कि सिद्धांत रूप में ऐतिहासिक तथ्यों की वस्तुपरक व्याख्या हो ही नहीं सकती। इतिहास में वस्तुपरकता का सही अर्थ क्या है, इस प्रश्न को मैं बाद में उठाऊँगा। मगर कालिंगवुड की परिकल्पना में एक और बड़ा खतरा दिखाई देता है। अगर इतिहासकार जिस किसी काल का लेता है उसे आवश्यक रूप से अपने समय की आँखों से देखता है और अतीत की समस्याओं का अध्ययन वर्तमान समस्याओं की कुंजी के रूप में करता है तो क्या तथ्यों के उपयोगितावादी दृष्टिकोण का शिकार नहीं हो जाता? जब वह कहता है कि वर्तमान के लिए उपयोगी व्याख्या ही सही व्याख्या का मानदंड है तब क्या उसका दृष्टिकोण उपयोगितावादी नहीं हो जाता? इस परिकल्पना के अनुसार इतिहास के तथ्य कुछ नहीं है, केवल व्याख्या ही सब कुछ है।
नीत्शे ने इस सिद्धांत का प्रतिपादन पहले ही कर दिया था। किसी मंतव्य के गलत होने से हमें कोई शिकायत नहीं है, प्रश्न यह है कि वह मंतव्य जीवन को कितना आगे बढ़ाता है, कितनी उम्र की रक्षा करता है और जीवरक्षण तथा जीवनिर्माण में कितना सहायक होता है। 26 अमरीकी उपयोगितावादी इसी दिशा में बढ़ते हैं, मगर कम स्पष्टता और कम ताकत के साथ। ज्ञान तभी ज्ञान है जब उसका कोई उद्देश्य हो। ज्ञान की यथातथ्यता उद्देश्य की यथार्थता पर निर्भर करती है। मगर जहां इस तरह के सिद्धांत की बात नहीं की गई है, वहां भी व्यवहार में इससे अलग कोई चीज नहीं होती। हमने अपने अध्ययन के क्षेत्र में तथ्यों को उल्टा सीधा इस्तेमाल करने और बेहद उलझुल व्याख्याओं के प्रस्तुत किए जाने के उदाहरण देखे हैं। आश्चर्य नहीं कि सोवियत तथा सोवियत विरोधी इतिहासकारों द्वारा प्रस्तुत पुस्तकें पढ़ने के बाद पाठक को 19वीं शताब्दी के तथ्याश्रयी इतिहास लेखन के प्रति आकर्षण पैदा हो जाए। तो फिर 20वीं शताब्दी के मध्य में हम तथ्यों के प्रति इतिहास के दायित्व का निर्धारण कैसे करें? मेरा विश्वास है कि पिछले कई सालों में मैंने अपना काफी वक्त दस्तावेजों का पता लगाने और उनका अध्ययन करने में बिताया है। मैंने अपने ऐतिहासिक इतिवृत्त को उचित पाद टिप्पणी देते हुए अनगिनत तथ्यों से भर दिया है, इसलिए मैं समझता हूँ दस्तावेजों को गंभीरता से न लेने का आरोप मुझ पर नहीं लगाया जा सकता। तथ्यों को सम्मान देने का इतिहासकार का दायित्व केवल इस बात से पूरा नहीं हो जाता कि उसके तथ्य सटीक हैं। वह जिस विषय पर काम कर रहा है और उसकी जो व्याख्या वह प्रस्तुत करना चाहता है उससे संबद्ध ज्ञात अथवा ज्ञातव्य सभी तथ्यों को, जो किसी न किसी रूप में तस्वीर को पूरा करने के लिए जरूरी हैं, सामने रखना चाहिए। अगर वह विक्टोरिया युगीन अंग्रेज को एक सदाचारी तथा बुद्धिमान व्यक्ति के रूप में चित्रित करना चाहता है तो उसे स्टैलीब्रिज डेक्स में 1850 में जो घटना घटी थी उसे भूलना नहीं चाहिए। लेकिन इसका अर्थ यह भी नहीं है कि वह व्याख्याओं की उपेक्षा कर दे। व्याख्याएं वस्तुतः इतिहास को जीवन देने वाले रक्त के समान होती हैं। सामान्य लोग यानी हमारे वे मित्र जो शास्त्रीयता से अनभिज्ञ हैं या दूसरी शास्त्रीय विधाओं से संबंधित हैं, कभी कभी मुझसे पूछते हैं कि इतिहास लेखन करते समय इतिहासकार किस प्रक्रिया से गुजरता है। सर्वाधिक सामान्य धारणा यह है कि इतिहासकार अपने काम को दो स्पष्ट भागों या कालों में विभाजित करता है। पहले आरंभिक काल में वह मूल स्रोतों का अध्ययन करने और तथ्यों से नोटबुक भरने में काफी वक्त गुजारता है। ऐसा कर चुकने के बाद वह अपने स्रोतों को परे कर देता है।
अपनी नोटबुक उठाता है और शुरू से आखिर तक किताब लिख डालता है। मुझे इतिहास लेखन की यह तस्वीर अस्पष्ट और अविश्वसनीय लगती है। जहाँ तक मेरा सवाल है, ज्यों ही मैं अपने विषय से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण और मूल स्रोत माने जाने वाले ग्रंथों और दस्तावेजों का अध्ययन कर लेता हूँ, मेरी उंगलियों में इतनी तेज खुजली होने लगती है कि मैं लिखना शुरू कर देता हूँ। जरूरी नहीं है कि मैं विषय के आरंभ को ही लिखूं, बीच से या कहीं से भी शुरू कर देता हूँ। उसके बाद पढ़ना और लिखना एक साथ चलता रहता है। ज्यों ज्यों मेरा अध्ययन आगे बढ़ता है त्यों त्यों मेरे लेखन में जोड़ना, घटाना और रद्द करना चलता रहता है। लिखने से मेरी पढ़ाई को सही दिशा मिलती है और वह ज़्यादा सफल होती है। मैं जितना ही लिखता हूँ उतना ही मुझे ज्ञात होता है कि मेरी तलाश क्या है और मैं जो कुछ पाता हूँ उसके महत्व तथा विषय से उसके संबंध को समझने में ज़्यादा सफल होता हूँ। कुछ इतिहासकार बिना कलम, कागज और टाइपराइटर की सहायता के यह आरंभिक लिखाई अपने दिमाग में कर लेते हैं, जैसे कुछ शतरंज के खिलाड़ी बिना मुहरों और बोर्ड के अपने दिमाग में ही पूरा खेल उतार लेते हैं। यह एक ऐसी प्रतिभा है जिससे मुझे ईर्ष्या जरूर है मगर जिसे मैं अपने भीतर नहीं पाता। मगर मैं इस बारे में निश्चित हूँ कि किसी भी महत्वपूर्ण इतिहासकार के लिए यह प्रक्रिया जिसे अर्थशास्त्री आदान प्रदान कहते हैं, एक साथ चलती रहती है और व्यवहार में यह एक ही प्रक्रिया के दो भाग हैं। अगर आप उसे अलग करने की कोशिश करें या एक पर दूसरे को प्राथमिकता दें तो आप इतिहास लेखन के दोनों पाखंडों में से किसी एक के शिकार हो जाएँगे। या तो आप कैंची और गोंद के सहारे लिखा जाने वाला अर्थहीन या महत्वहीन इतिहास लिखेंगे अथवा प्रचार या ऐतिहासिक उपन्यास का निर्माण करेंगे। अतीत के तथ्यों की बुनावट के सहारे एक ऐसा लेखन करेंगे जिसका इतिहास से कुछ लेना देना नहीं है। गत अर्थों अतः जब हम इतिहास के तथ्यों के साथ इतिहासकार के संबंधों की परीक्षा करते हैं तो खुद को बड़ी कठिन स्थिति में पाते हैं। हम इतिहास को का संकलन मानने, व्याख्या के मुकाबले तथ्यों को प्राथमिकता देने के एक ध्रुव पे इतिहास को इतिहासकार के मस्तिष्क की मनोगत उपज मानने के अप्रामाणिक सिद्धांत, जिसके अनुसार इतिहासकार इतिहास के तथ्यों को स्थापित करता है और व्याख्या की प्रक्रिया द्वारा उन पर प्रभुत्व स्थापित करता है, के दूसरे ध्रुव के बीच झूलते रहते हैं। इतिहास को देखने के इन दोनों दृष्टिकोणों में मुख्य अंतर यह है कि एक में गुरुत्वाकर्षण केंद्र अतीत में स्थित होता है जबकि दूसरे में वर्तमान में। लेकिन हमारी स्थिति उतनी कठिन नहीं है जितनी मालूम पड़ती है। इन भाषणों में हम तथ्य और व्याख्या के इस दोहरेपन का सामना करेंगे, भले ही उनका रूप भिन्न होगा, जैसे विशिष्ट और सामान्य, अनुभूत तथा सैद्धांतिक, वस्तुगत तथा मनोगत। मानव स्वभाव का प्रतिबिंब ही इतिहासकार की कठिनाई बनता है। संभवतः अपनी आरंभिक अवस्था और प्राचीनतम युग के अलावा मनुष्य कभी अपने परिवेश में पूर्ण रूप से लीन नहीं हुआ, न ही वह उसका बिना किसी शर्त के गुलाम बना। दूसरी ओर वह इससे पूर्णतया कभी मुक्त नहीं हो सका और न ही अपने परिवेश पर पूर्ण प्रभुत्व स्थापित कर सका। मनुष्य का अपने परिवेश के साथ जो संबंध है वही इतिहासकार का अपनी विषयवस्तु से है। इतिहासकार न तो अपने तथ्यों का बेदाम गुलाम होता है, न ही उनका निरंकुश शासक। इतिहासकार का अपने तथ्यों के साथ बराबर का दर्जा होता है। जैसा प्रत्येक कार्यशील इतिहासकार जानता है, अगर वह सोचने और लिखने की प्रक्रिया के बीच रुककर महसूस करे कि वह अपने तथ्यों को व्याख्या के रूप में ढालने और अपनी व्याख्या को तथ्यों के रूप में ढालने की एक अनवरत प्रक्रिया लगा हुआ है। इनमें से किसी एक को प्राथमिकता देना असंभव है। आरंभ में इतिहासकार तथ्यों का सामयिक तौर पर चुनाव करता है और उसकी एक सामयिक व्याख्या प्रस्तुत करता है जिसकी रोशनी में उसने तथा अन्य लोगों ने तथ्यों का चुनाव किया है। जैसे जैसे उसका काम आगे बढ़ता है वैसे वैसे ही तथ्यों की व्याख्या, चुनाव तथा वर्गीकरण में एक बहुत ही सूक्ष्म तथा संभवतः आंशिक, अचेतन परिवर्तन होता रहता है। इस पारस्परिक क्रिया में वर्तमान और अतीत की पारस्परिकता भी मिली होती है क्योंकि इतिहासकार वर्तमान का अंग होता है जबकि तथ्य अतीत के। इतिहासकार और इतिहास के तथ्य एक दूसरे के लिए आवश्यक हैं। तथ्यों से विहीन इतिहासकार बिना जड़ का और व्यर्थ होता है। इतिहासकार के बिना तथ्य मृत और अर्थहीन होते हैं। अतः इतिहास क्या है? इस प्रश्न का मेरा पहला उत्तर यह होगा कि इतिहास, इतिहासकार और उसके तथ्यों की क्रिया प्रतिक्रिया की एक अनवरत प्रक्रिया है। अतीत और वर्तमान के बीच एक अंतहीन संवाद है।